हेलो गाइज वेल्कम बैक तु माई यूट्यूब चैनल मैं हुरजीत और आप देख रहे हैं जेकी की मोटवलोग आज हम मोटवलोग करें अपनी चेतक स्कूटर पे वी आर गोईंग फॉर दी हेर कटिंग और मैंने सोचा सब प्लेंड लेके चलते हैं फिर मैंने सोचा चलो जेतक पे रिवीईू करते हैं जेतक पे मोटवलोक करते हैं और अब हमने न्काल ली है जेतक घर के बाहर जा रहे हम करणे चुछ चे स्कूरिऑ बड़ी अच्छी वीडियो बना रहा हमें चिसे मॉटिवाय करवाईह तर हमक Songbird कर वाएंगे से अगनों स्ट्रेट और पिछ सा यो बांप होती है और इसमें भी चेंज करेंगे सको डवल शेड करेंगे इसमें दो पेंट के शेच करेंगे इसमें अभी इतना सोचा नहीं है लाइडी मौड़िफाइग dove करवाएंगे हम इसमें और चोटा सा जम पाता है तो बहुत हिलता है इसका पीछे सिर्फ एक ही शौकर है जो कि बड़ा हाड है और वाइब्रेशन भी बहुत ज्यादा है इसमें पुराना इंजिन है बाइब्रेशन तो होगी ही इसमें और अज के इंजिन जैसा खोड़े है जैसे ब्याश सिक्स के इंजिन एकदम स्मूध आ रहे हैं इतनी वाइब्रेशन नहीं आ रही है जैसे न्यू धुक्लासीकल आया है उसमें वाइब्रेशन बहुत कम होगी है थे इस कंप यर्ट एप उस पे आप पानी का घ्लास रखेंगे सीट पे तो वो नहीं गिरेगा, वीरायस अगर आप पुरानी क्लासिक पे वो लुट के फ़ेगा जात सक्षाि धन्याबाद ऐसा कि आप सबको तो और आप आप चेटक स्कूटर की एवरेज बताऊं तो आप शॉक हो जाएंगे एवरेज बुलेट से भी कम है बुलेट फिर भी 32-35 में दे देता है तीन चाहर सर्विस होने के बाद भी लेकिन इसकी एवरेज है सिर्फ 27-28 इसका भी खर्चा बुलेट जितना ही है जैसे आप देखा जाए तो क्योंकि बड़ा पुराना इंजिन हो गया तो इतनी एवरेज यह नहीं देता सिर्फ एवरेज इसकी 27-28 किया बस और यह भी बुलेट जितना ही पैटरोल खाता है यह भी सिर्फ शौंक वाले बंदे ही रख सकते हैं जिनको शौंक है नहीं तो आज कल किसी के घर पे स्कूटर देखने को मिलता ही नहीं है जिनके घर होता है तो वो उसको को सेल कर देते हैं कबाड़ी वाले को एप्रॉक्स टू टू तीन हजार में बेज देते हैं तो आज हम वीडियो यहीं तक रखेंगे ज्यादा बातें नहीं करेंगे इंजॉय कीजिए हमारी वीडियो को आगे आप कर दोस्ट प्डेश सेल कर दोसे भोसे किसमेंगे ज्यादा राभ जा सिर फटू एॵक्त ProgramOh अपन आप कर दोसे स्टों home झाल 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 झाल